Hello friends, welcome back to my channel Deep classes. आज के वीडियो का हमारा टॉपिक है तीसरी कसम, कहानी में विद्यमान शीर्षक के अर्थ संकेत का विवेचन कीजिए। आज के वीडियो में हम इस क्वेश्चन के आंसर को जानेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। साथ ही एमएसजी से रिलेटेड सभी वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हम अपना आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। मानव के लोक मन और लोक जीवन में कसम या सौगंध अथवा शपथ लेना अपने आप से या किसी दूसरे से किया गया एक वादा है, जिसे अपने आचरण में उतारते हुए प्राणपण से निभाया जाता है। कसम खाने का अर्थ है अपने लिए आचरण की एक मर्यादा को निश्चित करना, जिसका उल्लंघन करना स्वयं के लिए भी निषिद्ध माना जाता है, क्योंकि कसम खाकर कुछ कहने का अर्थ उस व्यक्ति के सच बोलने का प्रमाण होता है और कसम को तोड़ना या झूठी कसम खाना पाप के बराबर समझा जाता है। कसम उस जगत के आचार व्यवहार का वह मूल्य है जो आस्था और विश्वास पर कथनी और करनी की एक रूपता एवं अपने और दूसरों के प्रति ईमानदारी की शर्त पर टिका है। तीसरी कसम कहानी के गाड़ीवान नायक हीरामन ने पहले भी दो कस्में खाई थी, लेकिन यहाँ प्रस्तुत कहानी तीसरी कसम के बारे में है। इसके बावजूद भी इसका मतलब यह नहीं है कि कहानी में पहली दो कस्मों का होना महज कहानी के शीर्षक को एक नाटकीय सार्थकता प्रदान करने के लिए है, बल्कि यह तो कहानी के पूर्व रंग में अतीत अवलोकन द्वारा किंचित विस्तार से उन दोनों कस्मों की चर्चा भी विद्यमान है और इसका एक कथात्मक औचित्य भी उभर कर सामने आता है, क्योंकि कहानी में उनका जिक्र हीरामन के जीवन के विशेष क्षणों को एक सूत्र में पिरोता है और उसके चरित्र और आचरण की कुंजी को देकर उसकी जीवन पद्धति को सामान्य प्रवाह धारा में डालता है।
दोनों कस्में हीरामन ने संगीत अनुभवों से गुजरकर निष्कर्ष के रूप में ली थी और इनको हीरामन ने जीवन यापन को नियंत्रित करने वाले निर्णय और संकल्प की तरह धारण किया है। पहली कसम यह है कि चोर बाजारी का माल नहीं लादेगा और दूसरी, बाँस लादने के लिए हीरामन की गाड़ी नहीं मिलेगी, क्योंकि चोर बाजारी की लदनी पर पुलिस का छापा पड़ा था और वह अपनी सग्गड़ गाड़ी वहीं छोड़कर जैसे तैसे दोनों बैल और प्राण बचाकर भागा था। आर्थिक तंगी और तकलीफ़ के बरसों बाद पिछले साल ही हीरामन ने नई गाड़ी बनवाई है और उसने इसकी सामर्थ्य जुटाने के लिए बैलों को सर्कस कंपनी की बैलगाड़ी में जोतने का निर्णय उसने किया था। जीवन की गाड़ी खींचने के लिए हीरामन की दोनों कस्में, यानी संकल्प, उसके लिए नैतिक निर्णय का दर्जा रखते हैं, जिसमें उसका चोरी चकारी के माल से तौबा करना और बेकाबू गाड़ी असंतुलन से परहेज का निश्चय विद्यमान है। लेखक के कौशल से हीरामन के ये दोनों निर्णय उसकी अपनी ही भाषा में संपन्न होते हैं और इसीलिए गाड़ीवान हीरामन का जीवन शब्दतः उसके बैल और गाड़ी से ही है। तीसरी कसम के शीर्षक और कथावस्तु की पृष्ठभूमि में यद्यपि ये दोनों कस्में विद्यमान हैं और एक बार फिर एक और अत्यंत गहरे किस्म के अनुभव में उसका कायाकल्प करके एक नई सीख के रूप में, एक नई कसम में ढलने लगती है, क्योंकि एक तरह से हीरामन एक अकेली जनानी सवारी हीराबाई के रूप में चोरी चकारी का माल और बाँस की लदनी दोनों की ही ढुलाई यहाँ पर कर रहा है। तीसरी कसम के पूर्वाभास में हीरामन ने एक स्थान पर हीराबाई से कहा था कि हर दम रुपया पैसा रखिए रुपया। इसके पूर्व भी जो दो कस्में उसने खाई थी, वह उसकी जीवन पद्धति के लिए एक प्रकार के मूल्य को ही निश्चित करती थी। और इस बार फिर यह उसकी गाड़ी पर उसके अनजाने बिन मांगे आ पहुँचने वाली लदनी है।
जो एक गहरी खलिश के साथ एक नया नैतिक निर्णय लेने का प्रमुख कारण बन रही है। और अंततः Teesri kasam में हीराबाई कंपनी की औरत की लदनी से इनकार कर देती है, क्योंकि यह उसकी अपनी भाषा में व्यावसायिक संसार के औचित्य की सीमाओं से संचालित होने से जीवन को हरदम रुपया पैसा के मूल्यांकन से तोलने से एक प्रकार का इनकार है। इसी के साथ आज का हमारा वीडियो यहीं ख़त्म होता है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.